Hi guys, welcome back to my channel C R kitchen blogs. Guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वैसलीन में विक्स का प्रयोग। बहुत ही बढ़िया टिप्स है, यूजफुल है, आप ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि आपको नया वीडियो सबसे पहले मिले। तो विक्स में या वैसलीन में दोनों को मिक्स करने से क्या होगा, किस लिए करना है और क्या फ़ायदा होगा, तो चलिए बताती हूँ मैं आपको। सबसे पहले आपको वैसलीन लेनी है और एक कोई भी छोटी कटोरी बर्तन लेना है आपको और इसके अंदर आपको डालनी है वैसलीन। वैसलीन के बारे में बताने की ज़रूरत ही नहीं है, बहुत ही बढ़िया है, काफ़ी कामों में ये काम आती है। तो वैसलीन जो भी आपके पास है वो आप ले सकते हैं। मेरे पास ये है तो मैंने ये ले रखी है और कोई और कोई भी दूसरी है तो ले सकते हो। तो यहाँ पर ले रही हूँ मैं विक्स, जो हम सर्दी में ज़ुकाम होने पर भाप लेते हैं वो वाली विक्स लेनी है। क्वांटिटी दोनों की बराबर लेनी है। थोड़ी सी क्वांटिटी में बहुत बड़ा काम हो जाएगा, आप देखते ही कहोगे काश पहले पता होता। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ mithaasoda, आप यहाँ पे नमक भी ले सकते हो, नमक से अच्छा mithaasoda रहेगा। तो वन फोर्थ टेबल स्पून के करीब मैं ले रही हूँ। थोड़ा सा आपको mithaasoda लेना है। mithaasoda क्लीनिंग करने के बहुत ही काम आता है। उसी तरीके से इस हमारे नुस्खे में भी ये बहुत बढ़िया काम आने वाला है। अच्छे से इन सभी को मिक्स करेंगे, हाथ से ही मिक्स कर लेते हैं क्योंकि क्वांटिटी थोड़ी है तो चम्मच के भी लग जाएगी तो काफ़ी कम हो जाएगी। तो इतनी क्वांटिटी काफ़ी है एक इंसान के लिए। देखिए इस तरीके की जेली टाइप बन गई है ये। थोड़ी इसकी मात्रा लेनी है आपको। और ये नुस्खा जो मैं आपको बता रही हूँ, मैंने पहले ट्राई किया है और उसके बाद मैंने आपके साथ शेयर किया है। बहुत ही अच्छे इसके लाभ हैं। जो लोग आसानी से ये काम नहीं कर सकते उनके लिए ये नुस्खा बहुत ही अच्छा है। तो थोड़ी सी इसकी मात्रा लेनी है आपको। ये देखिए इस तरीके से, ये एक इंसान के लिए है। तो मैं आपको लगा करके दिखाती हूँ हाथ के ऊपर। इस तरीके से आपको लेप लगाना है अपने पेट के ऊपर। तो मैं यहाँ पर हाथ पर दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए ऐसे आपको फैला देना है और साइड पोज में और फ्रंट में अच्छे से पेट के ऊपर इसका लेप लगा लें।
इसकी थोड़ी सी विक्स की जलन होगी तो वो वैसलीन शांत कर देगी। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि हम ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से आपको लेप लगा लेना है और जो आपके पास रेपर है, इस तरीके का रेपर लेना है और उस रेपर से आपको अपने पेट को कवर कर लेना है। जिस तरीके से देखिए मैं हाथ को कर रही हूँ, ऐसे आपको पेट को कवर कर लेना है। रैपर से आसानी से हो जाएगा या फिर आप सूती कपड़ा लपेट लें, दुपट्टा टाइप का, वो इस तरीके से लपेट लें। उसमें क्या होगा, पसीना आएगा और आप कपड़ा लपेटोगे वो सोख लेगा और इसमें जो पसीना आएगा वो टपकने लगेगा और पसीना आएगा भी ज़्यादा, उसमें कम आएगा। तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा रैपर वाला। तो इस तरीके से आपको रैप कर लेना। ये देखिए लगाते ही कितना पसीना हाथ पे पानी की तरह दिखने लगा है। अंदर देखिए आप रैपर के अंदर। तो ऐसे आपको रात को लगा करके सो जाना है और सुबह आपको ये खोलना है और सुबह खोल करके गुनगुने पानी से नहा लेना है। तो इससे फ़ायदा क्या होगा वो सुन लो। तो इस तरीके से विक्स, वैसलीन और mithaasoda मिक्स करके लगाने से, लेप में लगाना है आपको, लेप कर लेने से पसीना आएगा पसीना आएगा तो हमारी बेली फैट जितनी भी है, साइड पोज जितना भी है, वो पिघलेगा पिघलेगा तो हमारी फैट जो है, पसीना आकर के पिघलेगा तो हमारे शरीर की फैट जो है काफ़ी हद तक कम होगी। और ये नुस्खा आपको हर रोज़ करना है, डेली करना है, कोई इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जो लोग एक्सरसाइज नहीं कर सकते, कामकाज में बिजी रहते हैं, वो इस तरीके से ये वाला नुस्खा आजमा सकते हैं। और सुबह आपको गुनगुने पानी से नहा लेना है और नहाने के बाद अच्छे से पोंछ ले, पोंछ करके आप अपने डेली रूटीन में लग जाए। तो ये नुस्खा आपको कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताएँ। अगले वीडियो तक के लिए bye bye and take care.